हिरोशिमा प्रश्न उत्तर करेंगे। यह कविता सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल अज्ञेय जी की रचना है। पहला प्रश्न है, कविता के प्रथम अनुच्छेद में निकलने वाला सूरज क्या है, वह कैसे निकलता है? उत्तर लिखेंगे, प्रस्तुत पाठ हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक गोधली भाग दो से लिया गया है। पाठ का नाम हिरोशिमा और लेखक का नाम वात्सल अज्ञेय जी है। कविता के प्रथम अनुच्छेद में निकलने वाला सूरज आणविक हथियार है। जब वह निकलता है तो प्रलयकारी दृश्य उपस्थित कर देता है। मनुष्य, जीव, जंतु, पत्थर आदि सब कुछ भाप बनकर उड़ जाते हैं। दूसरा प्रश्न है, छाए दिशाहीन सब ओर क्यों पड़ती है, स्पष्ट करें। उत्तर लिखेंगे, प्रस्तुत पाठ हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक गोधली भाग दो से उद्धृत है। इसके रचनाकार सच्चिदानंद हीरानंद वत्सल अज्ञेय जी हैं। पाठ का नाम हिरोशिमा है। दोपहर में जब सूर्य पूर्व में होता है तो छाया पश्चिम और अर्थात विपरीत दिशा दिशाहीन की ओर पड़ता है। तीसरा प्रश्न है, प्रज्वलित क्षण की दोपहरी से कवि का आशय क्या है? प्रस्तुत पाठ हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक गोधली भाग दो से लिया गया है। यह एक काव्य खंड है और इसका नाम हिरोशिमा है और लेखक का नाम वात्सल अज्ञेय जी है। जब किसी क्षेत्र पर परमाणु बम गिरता है तो सब कुछ जलने लगता है, मानो प्रलयकारी प्रलयंकारी सूर्य दोपहर के समय प्रज्वलित जैसा होकर सबको सोख जाता है, अर्थात सब जल जाता है। चौथा प्रश्न है, मनुष्य की छाया कहाँ और क्यों पड़ी हुई है? मनुष्य की छाया हिरोशिमा क्षेत्र में पड़ी है, अर्थात मानव की छाया प्रतीक चिन्ह अभी भी देखा जा सकता है कि किस प्रकार की बर्बरता और त्रासता की वहां मचाया गया। मानव जो भाप बनकर उड़ गए, लेकिन उनकी छाया प्रतीक अभी भी मौजूद है एक साक्षी के रूप में। पांचवा प्रश्न है, हिरोशिमा में मनुष्य की साखी के रूप में क्या है?
हिरोशिमा में परमाणु बम गिराया गया, सब कुछ भाप बनकर उड़ गया। मनुष्य उड़ जाते हैं, चारों ओर बर्बादी ही बर्बादी है। हिरोशिमा में उस नरसंहार की छाया अभी तक हिरोशिमा में देखी जा सकती है। अर्थात वहाँ का दृश्य स्पष्ट बयां करना मानव त्रासदी का है। हिरोशिमा का वह दृश्य मनुष्य की साखी रूप में है। सब प्रसंग व्याख्या करना है। एक दिन सहसा सूरज निकला। उत्तर लिखेंगे, प्रस्तुत पाठ हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक गोधली भाग दो के काव्य पद खंड के हिरोशिमा शीर्षक कविता से लिया गया है, जिसमें जापान के हिरोशिमा शहर पर हुए परमाणु प्रयोग से हुए त्रासदी को याद करते हुए अज्ञेय जी ने यह रचना की है। हिरोशिमा नगर के बीचों बीच एक दिन एकाएक एक परमाणु बम गिरता है, जिससे मनुष्य भाप बनकर उड़ जाते हैं। दूसरा है, काल सूर्य के रथ के पहियों के ज्यों अरे टूटकर बिखर गए हो दसों दिशाओं में। तो उत्तर लिखेंगे, प्रस्तुत पंक्ति हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक गोधली भाग दो के काव्य खंड से उद्धृत है। पाठ का नाम हिरोशिमा और लेखक का नाम अज्ञेय जी है, जिसमें हिरोशिमा पर परमाणु अस्त्र के प्रयोग से विध्वंसकारी दृश्य को प्रस्तुत करते हुए लिखे हैं। काल सूर्य की दसों दिशाओं में अर्थात मानो काला सूर्य उदय हो रहा है और उस समय उसके रथ के पहिए की ओर कील टूट गया हो और सब कुछ दसों दिशाओं में बिखर गया हो। अर्थात विकासशील जापान जो कभी उगते हुए सूरज का देश कहा जाता था, सब तरफ तितर बितर हो गया है। ग मानव का रचा हुआ सूरज मानव को भाप बनाकर सो गया। प्रस्तुत पंक्ति हमारे हिंदी पाठ्य पुस्तक गोधली भाग दो से उद्धृत है। पाठ का नाम हिरोशिमा और लेखक का नाम अज्ञेय जी है। कवि ने हिरोशिमा पर हुए परमाणु अस्त्र के प्रयोग की त्रासदी का वर्णन किया है। जापान जिसे उगता हुआ सूरज का देश कहा गया है, उस जापान को विकसित करने का श्रेय मनुष्य को है, लेकिन मनुष्य ही ने उसे बर्बाद कर दिया। मानव मानव का रचा सूरज मानव को ही भाप बनाकर सो गया। अर्थात प्रलयकारी काल का सूर्य की तरह मानव रचित आणविक हथियार ने हिरोशिमा को बर्बाद कर दिया। लोग भाप बनकर उड़ गए। आज आप प्रश्न उत्तर हिरोशिमा का देख रहे थे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।